फ्रेंड्स इस वीडियो में हम हर्याना के नुवंबर 2019 के कंप्लीट मन्त के करेंट अफेर्स करेंगे तो दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल संदीब धाल एजुकेशन में तो आए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हर्याना विधानसबा के नय स्पीकर कोन बने हैं तो ये बने हैं ग्यानचंद गुपता तो दोस्तो ग्यानचंद गुपता को हर्याना विधानसबा का नया स्पीकर बनाया गया है यानि कि विदानसभा देक्स मना गया ने तो ग्यानचंद गुपता जो है वो पंचकुला से विधायक है और ग्यानचंद गुपता ने दूसरी बार जो है वो विदानसभा चुनाव जीता है पिछली बार भी जो है ये चुनाव जीते थे नोंने तो दोस्तों इन से पहले जो रियाना के विदानसबा के जो देक्स थे वो थे कमरपाल गुजर और अभी जो है वो है ग्यानचन्द गुपता नेक्स्ट है हरियाना ने एक नॉम्बर 2019 को कौन सा स्थाबना दियुस मनाया है तो यह मनाया है दोस्तों चमवनवा स्थाबना दियुस मनाया था हरियाना ने अपना तो यह मनाया है चमवनवा तो जैसा कि आपको पता ही होगा कि हरियाना का जो गठन हुआ था वो एक नॉम्बर 1966 को हुआ था पंजाब से अलग होकर नेक्ष्ट रतनावली समारो 2019 का आयोजन ने कब से कब तक किया गया तो यह किया गया है दो से लेकर पांच नॉम्बर तक कुरुक्षित्र युणिस्टी के अंदर हर साल इसका आयोजन किया जाता है तो इस बार दो से लेकर पांच नॉम्बर 2019 के रतनावली समारों का आयोजन किया गया था और इस समारों में जब वो इस बार जो इसका आयोजन में रशिया और हर्यानवी कोरियोग्राफिक के हर्याना विदानसभा 2019 में सबसे बुजरूग विदायक कौन है तो यह है रगुवीर सिंग कादियान तो कांग्रेस के बेरी से विदायक है रगुवीर सिंग कादियान यह हर्याना विदानसभा 2019 में सबसे बुजरूग विदायक है दोस्तों इनको प्रोटेम स्पीकर भी बन तो आगे जो मेंबर्स होते हैं, जो चुने हुए होते हैं, जिसे कि हर्याना में 90 जो विधायक चुने गए हैं, तो इनको सपत दिलाता है, तो उसके लिए जहें वो प्रोटेम स्पीकर का चुनाव किया जाता है, नेक्स्ट है हरियाना विधानसबा 2019 में सबसे युवा विधायक कौन है तो ये है दूस्य अंत चोटाला तो जन्नायक जन्ता पार्टी यानि कि जेजीपी के उचाना कला से विधायक है दूस्य चोटाला तो ये हरियाना विधानसबा 2019 में सबसे युवा विधायक है चुना लड़ा था और युवासांसत भी रहे थे तो दोस्तो दूस्त चोटाला का जनम जो है वो 3 अपराइल 1988 को हुआ था और दूस्त चोटाला जो है वो हर्याना के छठे उपमुख्यमंतरी बने हैं तो दोस्तो हर्याना का जो पहला उपमुख्यमंतरी बना था वो थे चांदराब और अब जो च्छटे उपमुक्य मंत्री बने हैं दूative सुटाला जो कि JJP Party से बिलों करते हैं कि नेक्स्ट बारतिये कबढडी टीम के कोच कौन बने हैं तो ये बने हैं आसन कुमार तो आसन कुमार को भारतिये कबढडी टीम का कोच जो है वो बनाया गया है तो आसन कुमार हर्याना से बिलों करते हैं यह हर्याना के भीवानी जिले के गाउं भेहरा के रहने वाले हैं नेक्स्ट है हर्याना के किस जिले में पराडी से बायो गैस बनाने वाला देश का जो है वो पहला देश का पहला सिनेंतर बनाय जा रहा है तो दोस्तों ये सिनेंतर बनाय जा रहा है आपके करनाल में तो रज्य के करनाल जिले में जहाबो धान की प्राड़ी से बायों गैस बनाने वाला जहबो देश का पहला सने अंतर भी लगा जा रहा है और उमीद है कि 2022 तक यह सने अंतर बनकर त्यार हो जाएगा नेक्स्ट हर्याना के किस सास्तरिय गायक के नाम पर सोरमंडल में मंगल और बुर्षपती के बीच एक छोटे से ग्रह का नाम रखा गया है तो यह है पंडित जसराज के नाम पर तो दोस्तो शास्त्रिय गाया क्या पंडित जसराज इनके नाम पर सोर मंडल में अब मंगल और बिर्शपती के बीच एक छोटा सा ग्रह मुर्धन्य जो है वो रहेगा तो International Astronomical Union ने जो है Minor Planet 26 VP 32 जिसका नमबर है 3122 इसको नामकर जो हो पंडित जसराज के नाम पर किया है तो दोस्तो जो Minor Planet है वह जो है वे गरह होते हैं जो नय तो गरह हैं और नय ही इने पूरी तरह से धुमके तु कहा जा सकता है तो Friends पंडित जसराज का जनम में 28 जनवरी 1930 को हिसार में हुआ था और वे भारत के सुपरशिद सास्तरिय गायकों में से एक रहे हैं और वे संगीत के मेवात गराने से तालूग रखते हैं तो एक्जाम के पॉइंट ओफ यूसे काफी इंपोर्टन क्युश्चन है ये और Friends हमने हर्याना Current Affairs से एक PDF बुक भी लौँच कर रखी है जिसमें हमने हर्याना के पिछले 12 मैनों के Current Affairs उसमें कवर कर रखे हैं तो अगर आपने अभी तक वो बुक्स नहीं देखी है PDF तो आप इस वीडियो के डेस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है वहाँ से उसको पर्चेज कर सकते हैं उसके साथ में जब इंडिया Current Affairs की भी बुक त्यार कर रखी है PDF बुक है तो वह भी आप ले सकते हैं तो उनका लिंक वह आपको इस वीडियो के डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहाँ से इसमें देख सकते हैं नेक्स्ट क्यूशन है कि हर्याना स्टेट हेल्थ रिसोर्च सेंटर ने किस जिला अस्पताल को बैस्ट कायकलब अवार्ड के तहत 50 लाग रुपे का इनाम दिया है तो यह है सोनिपत में दोस्तो हर्याना स्टेट हैlles results center ने kayak club award जितने वाले स्वास्तिक केंद्रों के सुची जारी किया है तो इसमें जब हर्याना स्टेट सेल्थ रिसोर्सूर्स सेंटर ने kayak club ऑवाडर्ड जीतने वाले स्वास्तिक केंद्रों के सुंची में परदेश के 11 डिस्टिक सिविल ऑस्पिटल का चेयन किया है तो जिसमें से जह है सोनिपत जिला अस्पताल को बैस्ट काय कलब अवार के तहट 50 लुक रूपे का इनाम दिया गया है और जो बाकी जो 10 डिस्टिक्स हैं उनको जह है एक लाग से लेकर और 10 लाग तक के इनाम उस करनाटक में है वहाँ पर भारतिया ग्यानविश्व दैल्ले जो कि धारवाड करनाटक में है वहाँ पर भारतिया ग्याना, अनसंदान संस्थान, लखनव द्वारा, आजित, अखिल भारतिया, समयनविट अनसंदान प्रियोजना जो कि ग्याना के लिए थी कि वार्शिक्स में बेटक में यह पुरुषकार दिया गया है तो अच्चाईयो का जो शित्रिय अनसंदान के अंदर है उचानी जो कि करनाल में है इसको यह अवार्ड मिला है नेक्सट है ओलंपिक तेस्ट इवेंट में भीवांए के किस बोक्षर ने सवन पतख जीता है तो दोस्तों यह जीता है पूजा राने तो पूजा राने जो है वो काफी हिन दुने अच्छी परफॉर्स कर रही है और ये भिवाने की रहने वाली है तो इन्होंने टोकियो में आई जित हुई थी ओल्मपिक के टेस्ट इवेंट है उसमें सवन पतक जीता था और पूजा रानी जाहे दोस्तों तीन बार की एशियन गोल्ड मैडलिस्ट भी रही है किस हर्यानवी पहलवान ने पहलवानी छोड़ कर जो है वो मिक्स्ट मार्सल आर्ट में अपनी पहली ही फाइट में जीत हांसिल की है तो दोस्तों ये है रित्व फोगाट तो फ्रेंड्स रित्व फोगाट ने एटोम वेट केटेगरी में कोरिया की किम नेम ही को पराजित करके अपनी पहली ही फाइट में मिक्स्ट मार्सल आर्ट जिसको की MMA कहते हैं ये फाइट जीती है तो इससे पहले जो है रित्व फोगाट पहलवानी करती थी तो फ्रेंड्स रित्व फोगाट जो है जो गिता फोगाट की और बबिता फोगाट की बहन भी है नाइस्ट एक गूगल के दवारा आयूजित परत्योगता दे वोकिंग ट्री में किस हर्यानवी बच्ची की पैंटिंग को पहला स्थान मिला है तो ये है दिव्यान सी सिंगल फ्रेंड्स हर्याना के गुडगाउं से हर्की रहने वाली है दिव्यान सी सिंगल ये साथ वर्ष ये बालिका है इनकी पैंटिंग को गूगल के दवारा आयूजित परत्योगता दे वोकिंग ट्री में पहला स्थान मिला है तो गूगल ने जो है वो चिल्डन डे के अवसरे पर दिव्यान सी दोवारा बनाएगी पैंटिंग को जो है अपने डूडल में भी स्थान दिया था तो गूगल का डूडल जो आप जानते ही होंगे जैसे कि आप सर्च करते हैं तो उसके उपर जो आते हैं कई बार आप देखते होंगे उसमें आर्ट से होती है तो वह होता है गूगल का डूडल तो जो चौबदा नुवंबर को जो है यह इसमें दिखाया गया था नेक्स्ट हरियाना की किस गुड़सवार ने दिल्ली में आयुजित विशव गुड़सवारी चेंपियंशिप में पर्थम स्थान हांसिल किया है तो यह है सवेता हुड़ा तो फ्रेंड स्वेता हुड़ा ने F.E.I. द्वारा दिल्ली में आयुजित विशव घुड़सवारी चेंपेंशिक में पहला स्थान हांसिल किया था हर्यान की पहली महीला गुड़सवार भी बन गई है। तो दोस्तों स्वेता हुड़ा powin dpędr Singh उनकी पतनी है next है हर्याना की किस refinery ने winter grade diesel विक्षित किया है तो यह किया है पानिपत रिफाइनरी ने तो हर्याना के पानिपत में इंडियन ओयल कोर्परेशन की पानिपत रिफाइनरी ने वो विंटर ग्रेड डिजल विक्सित किया है तो दोस्तों इस डिजल की खास बात यह है कि इस डिजल को माइनस 33 डिगरी तापमान में भी इस्तिमाल किया जा सकता है और यह डिजल जो है लद्दाक जिसे शेत्र के लिए विशेश रूप से जो है इसको विक्सित किया गया है क्योंकि वहाँ पर टेंपरेचर बहुत ही डाउन हो जाता है और दीजल भी वहाँ पर जम जाता है गाडिया स्टार्ट जो होने में बहुत टाइम लगाती है इसलिए इसको विक्सित किया गया है नेक्स्ट हर्याना राज्यस्तरिय खेल महाकुम 2019 का आउजन किस जिले में किया गया तो यह किया गया था गुरूग्राम में तो गुरूग्राम में राज्यस्तरिय खेल महाकुम 2019 का आउजन किया गया था और इस खेल महाकुम में जह वो परदेश के 22 जिलों के जह वो खिल तो हर्याना में जो है दोस्तो हर पसु का ध्यान नाम से एक मोबाईल अप्रिकेशन भी शुरू की गई है नेक्स्ट है राज्य में कहां पर यूजड प्लास्टिक बैग से विश्व का सबसे बड़ा स्कुल्प्चर कच्वे के रूप में बनाया गया है तो ये है ब्रहम स्रोवर तट पर तो हर्याना के रुक्षित्र जिले में स्थित्ते ब्रहम स्रोवर के तट पर 87,27 में यूज हो चुके पॉलिथीन से कच्वा बनाया गया है और दावा किया जा रहा है कि ये यूजड प्लास्टिक बैग से बनाया गया विश्व का सबसे बड़ा स्कुल्प्चर है तो इससे पहले जो है यूजड प्लास्टिक बैग से विश्व का सबसे बड़ा जो स्कुल्प्चर कच्वे कर रूप में सिंगापूर में 21 अप्रेल 2012 को ओक्टोपस के अकर्थिक रूप में बनाया गया था तो अब हमारे जो हर्याना वाड़े हैं उन्होंने भी कच्वे कर रूप में यूजड पॉलथीन का यूजड करके और यह स्कुल्प्चर बनाया है नेक्स्ट है कौन हर्यानवी खिलाड़ी अंतराष्टी क्रिकेट में अर्थ तक लगाने वाली पहली यूवा भारतिये बनी है तो दोस्तों ये हैं सेफाली वर्मा तो शेफाली बर्मा जो हूँ अंतरश्टी क्रिकेट में अर्थ तक लगाने वाली पहली युवा भारती है जो है वो बन गई है तो फ्रेंड्स शेफाली बर्मा ने 15 साल 285 दिन की उमर में इंट्रनेशनल 50 लगा कर जो है वो सचिन का रिकार्ड तोड़ा है तो सचिन ने दोस्तों 1989 में 16 साल और 214 दिन की उमर में जो है रिकोर्ड बनाया था तो शेफाली ने जो है ये 30 साल कुराना रिकोर्ड जो है वो तोड़ दिया है तो फ्रेंड्स सेफाली वर्मा जो है वो हर्याना के रोहत्तक जिले की रहने वाली है तो ये काफ़ इंपोर्टेंट क्यूक्षिन है इसको आप नोट कर लीजिगा नेक्स्ट है कोन T20 इंटरनेशनल के 6 मैचों में 250 बनाने वाली पहली भारती एक लाड़ी बनी है तो दोस्तों ये है शेफाली वर्मा जो है वो रोहत्तक के रहने वाली है और इन्होंने जो है वो T20 इंटरनेशनल में 6 मैचों में 250 लगाई है और जो है ये ऐसा करने वाली पहली भारतिय जो है खिलाडी बन गई है जिन्होंने जो अपने पहले जो 6 इंटरेशनल T20 मैच उन्हों में 250 लगाई है नेक्स्ट है हर्याना में दूसरे हर खादी स्टोर का सुबारंब किस जिले में किया गया तो दोस्तों ये किया गया है जजजर में तो 7 नवंबर 2019 को जजजर में हर्याना का जो है दूसरा हर खादी स्टोर खोला गया था तो फ्रेंट से पहला जो हर खादी स्टोर है वो पंचकुला में खोला गया था तो यह काफी important question है इसको आप याद कर लीजिए कि पहला जो पंचकुला में खोला गया था हर्कादी store और दूसरा जजर में खोला गया है और हर्याना खादी एवं ग्रामो दोग बोर्ड है तो उसकी चेर परसन है गारगी कगड़ नेक्स्ट कपाल मोचन मेला का आयूजर ने की सवसर पर किया जाता है तो यह किया जाता है कार्तिक पूर्णिमा के आउसर पर तो हर्याना के यमना नगर में जो है वो कपाल मोचन मेला आजित होता है और कार्तिक पूर्णिमा के आउसर पर हर साल जो है यह कपाल मोचन मेला ल भार्त को поним PRM के लिए कोटा दिलाए हैung तो दोस्तों यह है संदीप चोदरी और सुमित अंतिल थो में ऑगौ करेएव इतलीत थी संदीप चोदरी और शुमित आंतिल इन्होंने देश को जहई chevelin throw में नेक्स्ट है कौन सा खलाड़ी T20 में सबसे तेज पचास विकट लेने वाला भारतिय खलाड़ी है तो ये है यजुवंदर चहल तो यजुवंदर चहल जो दोस्तो T20 में सबसे तेज पचास विकट लेने वाले भारतिय खलाड़ी बन गए है और जैसे के आपको पज़ प्ता ही होगा कि यह उंदर चैल जो हुर्णा की जीन्जे लेकर रहने वाले हैं और यह हैं चैस टेंपियनू रहणी। हैं। नेक्स्त है आस्टीछ लेख के किस सहर में हर्याना डियोस मनाया गया था तो दोस्तों ये मनाया गया था सिल्णी में Mr.E association of Haryanwes in Australia के दोरा Australia के Sydney छहर में जब हर्याना डियोस का आइजन किया गया था नेक्स्ट है हर्याना के किस जिले के आर्मी मेर भुपेंदर घंगस ने साउथ कोरिया में आजित एशियन रोइंग चेंपिंशिप में कांसे पदक जीता था और वुपंदर गंगस जो है वो विवाने डिस्टिक के पपोसा गाउं से बिलोंग करते हैं नेक्स्ट है हरियाना के किस जिले के फ्रीदपुर गाउं में रेत खुदाई में हजारों वर्ष पुराने सिविलिंग और नंदी की मूर्तियां प्राप्त हुई है तो यह है करनाल से तो फ्रेंट्स हरियाना के करनाल जिले के फ्रीदपुर गाउं में रेत की खुदाई की जा रही थी तो उस दोरान जो वो हजारों साल पुरानी सिविलिंग और नंदी की मूर्तियां जो वह वहाँ से मिली है तो पुराक्तावी भाग के अनुसर जो है यह मुर्ति राजपूत काल और इंट जो हो कुशान काल की मानी जा रही है नेक्स्ट जी जय यू में आज़ित अखिल भारतिये अंतर विश्य विद्याले फ्रीस्टाइल कुश्टी परत्योकताव में जो कौन सा विश्य विद्याले चेंपियन बना है तो यह है MDU यानि की महर्शी द्यानंद विश्य विद्याले तो हिसार जिले के गुरुजंबे शिर विश्य विद्याले में आज़ित हुई अखिल भारतिये अंतर विश्य विद्याले कुश्टी फ्रीस्टाइल कुश्टी में जो है दो गोल्ड और एक सिल्वर मेडल जीत कर MDU चेंपियन मना है और इस चेंपियन सिप में कुरुख शित्तर विश्य विद्याले दूसरे स्थान पर रहा है नेक्स्ट है हरियाना का कौन सा विश्य विद्याले जलवायू प्रिवर्तन के शित्तर में प्रास्तनानक सनातक का पाठ्यक्रम शुरू करने वाला देश का पहला विश्व दाले होगा तो यह दोस्तो हरियाना केंद्रिय विश्व दाले तो महिंदगड जिले मिश्तिते हरियाना केंद्रिय विश्व दाले और ये जलवायू प्रिवर्तन पर PG कोर्स शुरू करने जा रहा है तो हर्याना केंदरिय विशिव दाले जलवायू प्रिवर्तन के शित्र में प्रास्तना सनातक पाठेगरम शुरू करने वाला देश का पहला विशिव दाले होगा तो आपको पता ही होगा कि रियाना में एक मात्तर जो है वो केंदरिय विशिव दाले है जो कि जानतपाली महंदगड में है नेक्स्ट है हरियाना के किस जी लेकी बॉक्सर विंका ने मंगोलिया में आज जित यूथ एशियन बॉक्सिंग चेंपिंशिप में सवन पतक जीता है तो ये हैं पानिपत से बिलोग करती है तो अंतराश्ट्रिय बॉक्सर विंका ने मंगोलिया में आज जित यूथ एशियन बॉक्सिंग चेंपिंशिप में सवन पतक जीता है और विंका जो अब हरियाना के पानीपत जिले के शिमला मुलाना गाउं की रहने वाली है नैस्ट है हिसार जिले की किस बॉक्सर ने मंगोलिया में आज़ित Youth Asian Boxing Championship में सवनपदक जीता है तो ये है पूनम पूनिया ने तो हिसार जिले के जो है मुल्डूप से बुड़ा गाउं के रहने वाली पूनम पूनिया ने मंगोलिया में आईज़त हुई Youth Asian Boxing Championship में सवनपदक जीता था हर्याना के ग्रह मंत्री कौन है तो दोस्तो ये है अनिल्विज अनिल्विज जो हर्याना के ग्रह मंत्री है और दोस्तो 23 साल बाद जो हर्याना में ग्रह मंत्रा ले जो हो मुख्य मंत्री ने किसी और वेक्ति को दिया है जो कि पूरन तरह जो है दिया है अनिल्विज को पहले पिछले ट्रम में क्रह मंतरा लेद जो है वो मुक्य मंतरी मनोरलाल खट्र के पास था तो दोस्तों अनिल्वीज जो है वो अमबाडा केंट से विदायक है और ये BZP पार्टी के सनुसे वरिष्ट विदायक भी है और ये चठी बार जो है वो निर्बाचित हुए हैं अमबाडा गेंट से नेक्स्ट हर्याना के किस जिले की निर्मलतमर भारतिये महिला वालेवाल टीम की कप्तान चुनिये गई है तो ये हैं पानिपत से तो पानिपत के आसन कला की रहने वाली निर्मल तमर को भारतिय महिला वालिवाल टीम का कप्तान बनाया गया है नाइक्स्ट है 10 मीटर मिक्स एयर पिस्टल में मनु भाकर ने अपने रूसी जोड़िदार के साथ कौन सा पदक जीता है तो इसमें मनु ने सवन पदक जीता है तो मनु भाकर जो जजजर जिले के गुरिया गाउं की रहने वाली है और इन्होंने जो है वो 10 मीटर मिक्स एयर पिस्टल में अपने रूसी जोड़िदार अर्तेम चेवनु सोब के साथ जो वो सवन पदक जीता है नेक्स्ट अब भावांतर भरपाई योजना के तहता अब कितनी फसले जो है वो इसमें कवर होंगी तो दोस्तो ये हैं 10 तो हिर्याना सरकार ने जो भावांतर भरपाई योजना में कवर होने वाले फसलों के संख्या जो अब 10 कर दी है तो दोस्तो इसमें जब स्टार्ट ह और अब इस में चो इसमें चो यह नहीं फसलों को अनले कर लई खेले हैं आलू, फूल गोबी, प्याज और टमाटर तो अब जो है इसमें गाजर, मतर, शिमिला मिर्च, बेंगन इनको भी कवर किया गया है और इसके अलावा जो है इसके साथ में दो जो है ये हैं आपके किन्नू और मूद तो ये फल वाली फसले भी इसमें कवर की गए हैं तो अब हर्यानवी बाक्सर विजेंदर सिंग ने किस देश के चाल्स अडामो को प्रोफेशनल बॉक्सिंग में प्राजित किया है दोस्तो ये है घाना के तो विजेंदर सिंग ने पूरो कॉमन वेल्थ चेंपियन घाना के 42 वर्षे चाल्स अडामो को प्राजित किया है तो दोस्त को जो है वो boxing का powerhouse भी कहा जाता है और इसे जो है वो little Cuba भी कहते हैं नेक्स्ट हर्याना स्टेट वेर हाफसिंग कोर्परेशन के chairman कोन बने हैं तो दोस्तों भी सरकार ने यह कुछ एक बोर्ड और नेक्स्ट हर्याना पशुद्हने विकास भूड का chairman किने बनाए गया है तो सोंवीर सांगवान को हर्याना प्रसुदन विकास बोड का चेर्मेन बनाया गया है तो ये चर्कित आदरी से बिलोंग करते हैं नेक्स्ट हर्याना परेटन निगम का चेर्मेन किने नियुक किया गया है तो ये है रणदीर सिंग गोलन तो दोस्तोरन दीर सिंगोलन को हर्याना परेटन निगम का चेर्मेन बनाया गया है नेक्स्ट है हर्याना वन विकास निगम का चेर्मेन किने बनाया गया है तो ये बनाया गया धरमपाल गोदर को तो भी जह है हर्याना सरकार ने धरमपाल गोदर को हर्याना वन विकास निगम का चेर्मेन बनाया है नेक्स्ट है फिलिपिन्स में आउजित अंतर राश्टरिय परतियोगता में मिसेज टूरिस्ट अम्बैस्टर का किताब कि सर्यानवी ने जीता है तो यह जीता है मनीशा गोडने तो दोस्तों मनीशा गोडने फिलिपिन्स में आउजित हुई मिसेज वर्ल्ड टूरिस्ट अम्बैस्टर का किताब जीत कर जो हर्याना और देश का नाम रोशन किया है मनिशा गोड ने जो हो इससे पहले भी राजस्तान के उद्यपूर के जो ताज होटल है उसमें आज तुदी परत्योगिता मिसेज इंडिया यूनिवर्सल तो उसमें जो है नोंने मिसेज इंडिया टूरिजम 2000 में उसका खिताब भी जीता था तो दोस्तों मनिशा गोड की शादी जो है 2008 में करनाल के रहने वाले गोपाल के साथ हुई थी और इस मनिशा गोड जो है सोनिपत में रहे रही है नेक्स्ट आठव में चंदिगड सहित्य उत्सव का आजजन कभ से कब तक किया गया था तो ये किया गया था आठ से लेकर 10 नुवंबर तक तो आठ से लेकर 10 नुवंबर तक जह है वो आठवे चंदिगण सहित्य उत्सव का अजन अदब फाउंडेशन के द्वार किया गया था और इसकी थीम में रखे गई थी पठन सामगरी में शुदता या ऐशुदता ये इसक परिक्षा सिवा के फैजल इमाम को जो है वो हरियाना के नए महालेखाकार के नियुक किया गया है तो दोस्तों फैजल इमाम जब दो जर्बैच के भरतिय सिवा के अधिकारी है और फैजल इमाम जब वो इससे पहले पंजाब एवम के अंदर सासित परदेश सिंदिगड के मह लेखाकार भी रहे चुके हैं Next हे हर्याना के किस विज्ञानिक को 19-वे अंतराश्ट्रिये पॉद संद्रक्शन सम्हेलन में उतक्रिष्ट पॉद संद्रक्शन विज्ञानिक के रूप में समानित किया गया है तो ये है प्रोफेसर राम सिंग तो दोस्तो प्रोफेसर राम सिंग को अंतराश्ट्रिय पोज संद्रक्षन विज्ञान संस्ता में 19. अंतराश्ट्रिय पोज संद्रक्षन संमेलन में उत्कृष्ट पोज संद्रक्षन विज्ञानिक के रूप में समानित किया गया है दोस्तों इसका जो सिय समिलन था इसका आजन हैदराबाद अंतराश्ट्रिय समिलन के अंदर में किया गया था और प्रोफेसर राम सिंग जब वो हर्याना किर्शिव शुदलयाने की अच्चेयू में निदेश्यक मानव संसादन पर बंदन पद पर भी रहे हैं नेक्स्ट है हर्याना फिलम पर्मोशन बोड के चेर्मेन कोन है तो ये है 37 कोशिक तो मशूर फिलम निर्माता है 37 कोशिक ये हर्याना फिलम पर्मोशन बोड के चेर्मेन है तो दोस्तो श्तीश को सिफ जो वो महिंदरगट जिले से बिलोंग करते हैं और दोस्तो हर्याना में फिल्म पॉलिशी का सबारम जो वो 27 अक्तूबर 2018 को किया गया था और अब जो हर्याना फिल्म को बढ़ावा देने के लिए भी इसमें पॉलिशी बिनाए गई है और जैसे भी कोई फिल्म की शूटिंग के लिए जो है वो अपलाई करता है हर्याना में तो उसको जल्द ही जब उसके अपरोल भी दी जाएगी और हर्याना जो है भी हाली में गवा में फिल्म फेस्टिवल हुआ था पचासमा तो उसके अंदर भी पहले बार भाग लिया है नेक्स टेक किस देश ने हर्याना में उद्ध्योग अस्पताल और प्रेटन में सहयो करने की पेशकर्ष की है तो ये है उजबेकिस्तान फ्रेंट्स उजबेकिस्तान ने हर्याना में फार्मासिटिकल, उद्योग, अस्पताल, प्रेतन और चिक्तसा प्रेतन के शित्र में शहेयो करने का जोब परस्ताव हर्याना सरकार के 사ामने रखा है तो भष्रत में उजबेकिस्तान के राजदूत हैं फरहद आरजय इन्होंने ये पेशकर से हर्यान सरकार से की है नेक्स्ट हर्याना में सरकारी अस्पतालों के कोल्ड चैन में रखी बहुमुल्य वैक्सीन को सुरुक्षित रखने के लिए किस तक्निक को अपनाए गया है तो ये है इविन नमक तक्निक इविन की फुल फॉर्म है Electronic Vaccine Intelligence Network तो इविन जो है वो देश में ठीका करन स्प्लाइचेन प्रनालियों को मजबूत करने के लिए एक नई तक्निक है और स्वास्ते वं प्रिवार के लण मंत्राले दवाराई से स्यूंक तराश्टर विकास का रख्रम यानि की UNDP के सहोग से लागू किया गया है तो इस एप के माद्यम से जब वैक्सीन के खराब होने की सूचना जब समय पर मिल सकेगी और इससे जब उनको खराब होने से भी बचा जासकेगा सवच सर्वेक्षन ग्रामीन 2019 पूर्षकार के तहत उत्तरी शेत्र में हर्याना को कौन सा पूर्षकार दिया गया है तो यह दिया गया है पर्थम पूर्षकार तो केंदरिये जल सकती मंतरा लेके स्वच स्वर्वेक्षन ग्रामीन 2019 पुरुसकार के तहत जो वो पुत्री शित्र में हर्याना को पहला स्थान मिला है और केंदरिये उरुवरक अम्रुषायन मंतरी जो हैं डीवी सदानन्द कोडा और केंदरिये जल सकती मंतरी रतनला कटार लेके पुरुसकार वित्रित किये थी नेक्स्ट हरयाना का कौन सा जिला स्वच स्वर्वेक्षन ग्रामीन 2019 पुरुसकार के तहत पहले स्थान पर रहा है तो दोस्तों यह है फृदाबाद तो केंद्रिय जल सकती मंत्राले के सबच्छ सर्वेक्षन ग्रामेंट दोजर निस पुरुषकार के त्याज़ जिला श्रेणी पुरुषकारों में फिर्दाबाद को पहला स्थान मिला है और इसमें जो है दूसरे स्थान पर रिवाड़ी रहा है और तीसरे स्थान पर महंदर गट रहा है नेक्स्ट चौदमी एशिया इनिसानेबाजी चेंपियंशिप में मन्नु भाकर ने 10 मीटर एर राइफल में कौन सा पदक जीता है तो इसमें मन्नु भाकर ने 7 पर रख जीता है तो आपको पहले भी बताया था वो था इनका जो है मिक्स यानि की जोड़ीदार के साथ में जीता था नों ने और यह जो 10 मीटर में जीता है यह इनों ने अपने सिंगल इमेंट में जीता है तो दोस्तों आपको पता ही होगा मन्नु भाकर जजज़र के गुरेया गाम से भी बिलोग करती है और इन्होंने यूथ ओलम्पिक 2018 में भी गोल्ड मेडल जीता था नेक्स्ट है हरियाना के किस गाउं से यमुना में 30 फिट गहराई में कुशान काल की इंटे और मुर्तिया मिली है तो यह है फरीदपूर से तो हर्याना में करनाल जिले के अंदर फिरितपुर गाव है तो वहाँ पर एक खिनन शेत्तर के अंदर यह मुना में 30 फीट गहराई में कुशान काल की एंटे और मुर्तियां मिली है तो पुरा दताव भाग के अनुसार जो है यह शिविलिंग और मुर्तियां आठमी और नमी सद्धी में बनी हुई है तो यह काफी पुराणी जो है त्यास की चीजे हैं और इनसे आगे भी खुदाई करके और भी चीजों के बारे में बता जलेगा इस वीडियो में आपके लिए दो क्यूशन्स है तो इनका अंसर आप दीजिएगा यह क्यूशन्स आपको पीछे वीडियो उसके अंदर भी करवाई हुए है और दोस्तों हमने जो है current affairs हर्याना और इंडिया से related pdf जो है वो त्यार कर रखी है तो अगर आप वो बाई करना चाथे हैं तो इसका link जो है तो इसमें आपके option है A. उचाना, B. सफितो, C. आदिबत्री या D. धामन और दूसरा question है आपके लिए कि हर्याना विधानसभा के नए speaker कोन बनी है तो इसमें आपके option है A. रगुवीर काद्यान, B. ज्यानचंद गुपता, C. किर्षनलाल पमार, D. हर्मोहिंदर सिंग तो इन दोनों questions के answer आप अभी इस वीडियो के comment box में जरूर दीजीगा और जो हमने पीछली वीडियो में question पूछे थे, उनके answer आपको बता जाते हैं लगबख सभी दोस्तों ने सही answer दिये थे तो question था कि हर्याना में 2019 में कौन सी विधानसभा के चुनाव हुए है तो friends अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे आप like और share जरूर कर दीजिएगा और अगर आप इसी तरह से हमारे द्वारा प्रवाइड गिया जाने वाले करांट affairs देखना चाते हैं तो हमारे चैनल संदीब जाल एजुकेशन को सबस्क्राइब करके बैल आकन जरूर दबाले ताकि आपको latest videos time to time मिलते रहें तो मिलते हैं next video के साथ